आज के इस वीडियो से हमने थोड़ा डिफरेंट किया है वीडियो को बनाने का तरीका। तो स्टार्टिंग में क्या करेंगे कि स्टार्टिंग में ही हम इंटरव्यू क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे। इससे हमें क्या होगा कि हमें एक आइडिया लग जाएगा कि अगर हम ये पढ़ते हैं तो हमें इंटरव्यू में किस किस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो उसे ही पहले हम डिस्कस कर लेंगे। इससे क्या होगा कि अगर मैं कोई भी चीज़ एक्सप्लेन कर रहा हूँ तो आपके दिमाग में ये भी चल रहा है कि अगर मुझे सामने वाले को एक्सप्लेन करना होगा इस कॉन्सेप्ट को तो मैं कैसे करूँगा, और ये पॉसिबल क्वेश्चंस है जो कि इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए लेट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीधा चलते हैं अपने Laptop के स्क्रीन पे, ठीक है। तो आज हम सीखने वाले हैं कि मैनुअल स्कीमा कैसे क्रिएट करते हैं। यहाँ पे देख सकते हो कि हमने टॉपिक दे दिया है कि मैनुअल स्कीमा कैसे क्रिएट करना है। लास्ट टाइम जब मैं पढ़ा रहा था सी एस वी या किसी भी चीज़ को रीड करने का एक जब जनरल फॉर्मेट पढ़ाया था तो वहाँ पे बताया था कि डॉट स्कीमा करके भी आता है और वहाँ पे हम मैनुअल स्कीमा पास कर सकते हैं। यहाँ तक अगर आपने पिछला लेक्चर देखा होगा तो आपको पता होगा, नहीं देखा है तो पीछे जाके देख लो, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि उसी मैनुअल स्कीमा को कैसे क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे क्या-क्या इंटरव्यू के क्वेश्चंस बन सकते हैं उसको पहले डिस्कस कर लेते हैं और उसी हिसाब से आप लोग भी सोच के अपना आंसर रेडी करना। तो सबसे पहला क्वेश्चन हो सकता है कि how to create schema in PySpark, ठीक है। मैं यहाँ पे स्पार्क स्काला नहीं पढ़ा रहा हूँ, पाई स्पार्क पढ़ा रहा हूँ, Python plus Spark, PySpark, ठीक है। बहुत बार पूछते रहते हो कि ये पाई स्पार्क और स्पार्क में क्या डिफरेंस है, तो पाइथन लैंग्वेज के साथ स्पार्क को यूज करते हैं तो इसलिए हम बोलते हैं उसको पाई स्पार्क, हाँ ठीक है। तो how to create schema. अब स्कीमा के नेक्स्ट क्वेश्चन होगा कि what are other ways. अगर मान लो कि एक तरीका आपको पता है तो इंटरव्यूअर ये भी पूछ सकता है कि इसके अलावा कोई और तरीका है क्या जिसके थ्रू हम अपने स्कीमा को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो दूसरा क्वेश्चन हमारा ये हो गया। उसके बाद जब हम स्कीमा क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे struct field and struct type का कॉन्सेप्ट आता है, तो वो क्या होता है उसके बारे में पूछ सकते हैं, ठीक है। और चौथी चीज़ है कि जब अगर हमारे जो हमारा डेटा है उसमें अगर हेडर पहले से पड़ा हुआ है और अगर हम हेडर को फॉल्स कर दे तो क्या होगा, तो वो वाला केस हमने यहाँ पे डिस्कस कर रखा है। मतलब बेसिकली हम चाहते हैं कि कुछ रिकॉर्ड को स्किप करना चाहते हैं तो वो कैसे होगा, रो को स्किप करना है तो वो कैसे करना है, ठीक है। तो ये थे हमारे पॉसिबल क्वेश्चंस। अब हम क्या करेंगे, जैसे हमने पिछली बार पढ़ा था कि एक जनरल फॉर्मेट क्या होता है, तो उसी तरीके से आज भी हम पढ़ते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन को आंसर करने की कोशिश करते हैं कि हम स्कीमा को कैसे क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहला चीज़ है कि स्कीमा क्रिएट करने के हमारे पास दो तरीके हैं, ठीक है। तो पहला और दूसरा क्वेश्चन दोनों आंसर होगा यहाँ पे। स्कीमा क्रिएट करने के दो तरीके हैं, दो तरीके हैं। एक जो है वो हम struct type and struct field के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरा तरीका है कि हम जो है वो डीडीएल स्कीमा के थ्रू क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे पहला मेथड कि स्ट्रक्ट टाइप के थ्रू कैसे आ, हम अपने स्कीमा को रीड करेंगे। तो एक हमें लाइब्रेरी इंपोर्ट करनी पड़ेगी, वो यहाँ पे बता देते हैं। उसके बाद हम आ, अपने कोडिंग सेक्शन में भी कर लेंगे, from PySpark dot SQL dot types, ठीक है, इंपोर्ट, हमें इंपोर्ट करने पड़ेंगे struct type and struct field. बताते हैं इसके बारे में कि struct type and struct field क्या है, ठीक है, स्ट्रक्ट फील्ड, ठीक है, तो ये हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब जानते हैं कि struct type and struct field क्या होता है। उससे पहले एक छोटा सा मैं डेटा फ्रेम बना लेता हूँ ताकि और ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूँ, ठीक है। तो ये है हमारा एक छोटा सा डेटा फ्रेम, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा कि एक बेसिक सा टेबल है, टे, आ, मतलब डेटा फ्रेम भी हमारा टेबल की तरह रीड किया जाता है, तो इसको डेटा फ्रेम हम कंसिडर कर सक कंसिडर नहीं, मतलब ये डेटा फ्रेम ही है, ठीक है। तो ये डेटा फ्रेम है। अब इसमें क्या है कि तीन कॉलम है, आईडी, नेम एंड एज, ठीक है, ये तीन कॉलम है। अब इसमें क्या है कि दो चीज़ हम पढ़े थे, struct type and struct field, ठीक है, struct type and struct field. तो जो हमारा कॉलम है, जितने भी हमारे कॉलम है वो हो गए हमारे फील्ड, पता, ठीक है, और वो स्ट्रक्चर टाइप के हैं, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं struct field. And struct type का मतलब कि जो हमारा डेटा फ्रेम के स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है, तो विच डिफाइंस, ठीक है, our structure of DF, यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में डीएफ लिख दे रहा हूँ, डेटा फ्रेम के स्ट्रक्चर को डिफाइन करता है। ये क्या है कि ये हमारा है लिस्ट ऑफ स्ट्रक्ट फील्ड, ठीक है, ये क्या है, लिस्ट ऑफ स्ट्रक्ट फील्ड या कलेक्शन ऑफ स्ट्रक्ट फील्ड, मतलब बहुत सारे जो हमारा स्ट्रक्ट फील्ड है उसका कलेक्शन बना देंगे तो बन जाएगा स्ट्रक्ट टाइप। अब कैसे बनेगा, देखो, जैसे ही मैं अगर आईडी को, नेम को और एज को मिला दूं, ठीक है, तो अगर किसी का आईडी, नेम एंड एज बता दे तो वो एक रिकॉर्ड हो गया, करेक्ट। जैसे ID one, name Manish and age twenty six, तो ये एक रिकॉर्ड हो गया। मतलब कि ये धीरे धीरे अगर इसी तरह से पाइल अप करते जाएंगे, एक के बाद एक के बाद एक रिकॉर्ड हम नीचे लाते जाएंगे, तो उस केस में क्या हो जाएगा, ये एक हमारा डेटा फ्रेम में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये लाइन जो लिखे थे अभी थोड़ी देर पहले कि which defines our structure of data frame, तो वही तो कर रहा है स्ट्रक्ट टाइप, कि वो कलेक्शन ला रहा है सारा स्ट्रक्ट फील्ड का। उसके बाद जब हम कॉलम को एक के बाद एक के बाद एक रख दे रहे हैं तो वो एक हमारा जो क्या है, एक डेटा फ्रेम का स्ट्रक्चर ले रहा है। तो इसीलिए कि हम यहाँ पे बोलते हैं which define our structure of data frame, ठीक है, स्ट्रक्ट टाइप इतना समझ में आ गया। और ये क्या है, लिस्ट ऑफ स्ट्रक्ट फील्ड, इतना हो जाएगा। तो यहाँ से आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया कि स्ट्रक्ट टाइप क्या है और स्ट्रक्ट फील्ड क्या है। फील्ड मतलब हमारा जो कॉलम है वो सारे उनका स्ट्रक्चर। अब अगर कोई कॉलम है, ठीक है, तो कोई कॉलम की क्या क्या इन्फॉर्मेशन हो सकती है कि वो कॉलम जो है हमारा किस डेटा टाइप का है, मतलब किस डेटा टाइप का, मतलब मान लो मनीष है तो मनीष एक स्ट्रिंग है, लेकिन आईडी जो नंबर है वो एक इंटीजर है। यहाँ पे हो सकता है कि मेरा डेट ऑफ बर्थ लिखा होता तो वो एक डेट है, ठीक है। तो इस तरह से हमारे डेट जो है वो टाइम स्टाम्प टाइप का हमारा डेटा टाइप है, मतलब डेट का जो डेटा टाइप होगा वो टाइम स्टाम्प टाइप होगा, ठीक है।
तो इस तरह से हमें ये पता चल जाएगा। एक चीज़ हो गया। उसके बाद क्या वो कॉलम में नल वैल्यू हो सकता है या नहीं, वो एक इन्फॉर्मेशन हो गया। तो इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन होगी वो किसके अंदर होगी, स्ट्रक्ट फील्ड के अंदर होगी। और जब सारे स्ट्रक्ट फील्ड को एक साथ ला देंगे तो क्या बन जाएगा, स्ट्रक्ट टाइप बन जाएगा, ठीक है। तो struct field and struct type एक क्लास है, हमारा PySpark में क्लास लिखा हुआ है और उसके अंदर हम अपने स्कीमा को डिफाइन करते हैं। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो अभी तक हमने लाइब्रेरी से ये जो फंक्शन इंपोर्ट करने थे, सॉरी जो क्लास इंपोर्ट करने थे वो हमने इंपोर्ट कर लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, अपना एक स्ट्रक्चर बनाएंगे। इसी स्ट्रक्चर को हम क्या करेंगे, सीधा कॉपी कर देंगे अपने डेटाब्रिक्स नोटबुक में। तो यहाँ अगर अच्छे से समझ में आ गया तो डेटाब्रिक्स नोटबुक जो होगा बच्चों वाला काम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ अच्छे से समझ लो। ओके, तो अब हम अपना स्कीमा डिफाइन करने वाले हैं। तो यहाँ पर लिख देते हैं माई अंडरस्कोर स्कीमा, ठीक है, माई स्कीमा। अब यहाँ पे मैंने क्या बताया कि पहले तो स्ट्रक्ट टाइप होगा जो कि हमारा स्ट्रक्चर डिफाइन करेगा, ठीक है। स्ट्रक्ट टाइप एक क्लास है, इसके अंदर हम क्या लिखने वाले हैं, स्ट्रक्ट फील्ड को लिखने वाले हैं। तो इसके अंदर हम लिख रहे हैं अब यहाँ पे लिस्ट ऑफ स्ट्रक्ट फील्ड, ठीक है, क्योंकि हमारे पास मल्टीपल है, एक कॉलम होता तो एक ही देते, दो है तो दो देंगे, तीन है तो सबको लिस्ट में बना के देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिस्ट को ओपन कर लेते हैं। तो लिस्ट को ओपन यहाँ पे कर लिए, और लिस्ट कैसे ओपन और क्लोज होता है तो इस तरह से स्क्वायर ब्रैकेट के साथ ओपन। तो अभी हमने ओपन किया है, अब ये ओपन कब तक रहेगा, जब तक कि हमारे तीनों फील्ड इसके अंदर ना आ जाए। तो फील्ड को इंट्रोड्यूस करने के लिए हम क्या करेंगे, स्ट्रक्ट फील्ड, ठीक है। यहाँ पे एस एंड एफ कैपिटल है, यहाँ पे एस एंड टी कैपिटल है, तो उसको भी ध्यान में रखना है। स्ट्रक्ट फील्ड है, उसके बाद क्या देना है, स्ट्रिंग में हमारा कॉलम का नाम देना है। तो हमारा पहला कॉलम था आईडी। उसके बाद क्या देना है, उसके बाद हमें देना है इसका डेटा टाइप। तो आईडी जो है वो इंटीजर टाइप का होगा, करेक्ट। तो यहाँ पे हमारा आईडी जो है वो है इंटीजर, I N T capital है, इंटीजर टाइप, ठीक है। इसके बाद क्या है हमारा ट्रू, नलेबल ट्रू, मतलब कि हमारा आईडी मत नल हो सकता है। अगर यहाँ पे मैं फॉल्स कर दूँ तो आईडी कॉलम को कभी हम नल नहीं कर पाएंगे, नहीं एरर थ्रो करेगा, ठीक है। अब लिस्ट का एक मतलब जीरोथ इंडेक्स हुआ, जैसे लिस्ट अगर बनाते हैं वन टू थ्री फोर इस तरह से, तो ये वन का मतलब ये पूरा जो हुआ स्ट्रक्ट फील्ड, ये जो पूरा इतना पार्ट हुआ वो जीरोथ इंडेक्स हुआ। तो उसके बाद क्या देंगे, कॉमा देंगे। तो यहाँ पे हमने कॉमा दिया। इसी तरह से हम नेक्स्ट लिखेंगे, अगेन जल्दी से मैं इसको लिख लेता हूँ, ठीक है। ये लिस्ट हो गया, तीनों कॉमा से सेपरेटेड हो गया। लास्ट में क्या करना है, इसको क्लोज करना है एंड then फिर ये जो हमारा स्ट्रक्ट टाइप का ओपन ब्रैकेट था उसको क्लोज करना है। इस तरह से हम एक मैनुअल स्कीमा बना लिए, ठीक है। तो ये तो हुआ हमारा एक तरीका जो हमने ऊपर में देखा था।
यहाँ पे हमारा ये वाला तरीका हमने सीख लिया कि struct type and struct field के थ्रू बना सकते हैं। अब दूसरा जल्दी से सीख लेते हैं यहीं पे डीडीएल कैसे बना सकते हैं। तो डीडीएल वाला जो है वो बहुत ही आसान है, बट इंटरव्यू में दोनों पूछे जा सकते हैं, तो हमें दोनों जानना है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ DDL underscore my underscore schema, ये हो गया हमारा स्कीमा का नाम, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है कि यहाँ पे बस स्ट्रिंग पास करना है एंड स्ट्रिंग के अंदर हमें जो जो कॉलम नेम है और उसका जो टाइप है वो लिख देना है। जैसे कि हमारा यहाँ पे क्या हो गया, आईडी है, तो आईडी क्या है, इंटीजर है, ठीक है। इसी तरह से मेरा दूसरा फील्ड क्या है, नेम है, और नेम क्या है, स्ट्रिंग है, ठीक है। इसी तरह से एज जो है हमारा वो है इंटीजर, ठीक है, और इसको हम कर दिए बंद, मतलब कि ये हो गया हमारा डीडीएल का स्कीमा। तो देखो इतना आसान है अपना स्कीमा बनाना, लेकिन स्कीमा बनाने से ज़्यादा उसको समझना ज़रूरी है कि ये किस तरह से काम कर रहा है। तो अब अगर ये सीख गए हो तो क्या यही सेम चीज़ रेप्लिकेट करने में डेटाब्रिक्स नोटबुक में बहुत ज़्यादा टफ होगा? कोई भी टफ नहीं होने वाला, बच्चों की तरह ये सब चीज़ कर लोगे। बस ये समझना था कि स्ट्रक्ट टाइप, स्ट्रक्ट फील्ड कैसे होता है, और ये तो डिफाइन स्कीमा, डीडीएल स्कीमा तो ईजी था, तो इसमें कोई ज़्यादा बताने का था नहीं, ठीक है। अब इसको हम जल्दी से चलते हैं, सेम चीज़ को रेप्लिकेट करते हैं अपने नोटबुक में, ठीक है। तो हम अपने नोटबुक पे आ गए हैं और पिछले क्लास में हमने सिखाया था कि कैसे हम रीड कर सकते हैं सीएसवी फाइल को। यहाँ पे रीड करने के तरीके बताए गए थे। ये सारी चीज़ें आप लोग खुद से कर लेना, आ, कर लेना नहीं मतलब पिछला वीडियो देख लेना, वहाँ पे हो जाएगा। अब देखो एक चीज़ और बता देता हूँ कि मैं यहाँ पे ऑल्दो वाइट थीम यूज कर रहा हूँ, लेकिन आपको वाइट थीम ना यूज करके ब्लैक थीम यूज करना चाहिए, वो ज़्यादा आसान रहेगा। तो सेटिंग में जाना है, यूजर सेटिंग में जाना है, यहाँ पे नोटबुक है एंड then यहाँ पे dark mode for notebook editor है, ठीक है। तो अगर मैं डार्क मोड कर देता हूँ, अब हम जाते हैं अपने वर्क स्पेस पे, तो यहाँ पे देखते हैं, ये देखो हमारा डार्क मोड में वर्क स्पेस हो चुका है। तो ट्राई करना कि डार्क मोड में ही चीज़ें को करो। अभी अगर मैं हाईलाइट करूँगा तो ये हाईलाइट करने में आप लोग को दिखेगा नहीं सही से, इसलिए मैं देखो अभी मैं ये हाईलाइट कर रहा हूँ लेकिन आपको ज़्यादा अच्छे से नहीं दिख रहा है, इसके लिए मैं वाइट थीम यूज करने वाला हूँ, लेकिन आप लोग अपना ब्लैक थीम यूज कर लेना, ठीक है। और दूसरी चीज़ कि अगर आपने बहुत देर तक अगर नोटबुक नहीं यूज किया होगा तो इसके क्लस्टर नहीं रहेंगे, मतलब वो टर्मिनेट हो जाएंगे। तो यहाँ से आके हम अपने क्लस्टर को वापस बना सकते हैं, यहाँ पे क्रिएट न्यू रिसोर्स करके और नया एक क्लस्टर बना सकते हैं। अगर वो हमारा पिछला वाला क्लस्टर टर्मिनेट हो चुका है, यहाँ पे कंडीशन दिखेगा कि वो टर्मिनेटेड है या रनिंग है। रनिंग है तो ये देखो यहाँ पे ग्रीन कलर का आ रहा है, वैसे टर्मिनेटेड लिखा हुआ आता है, ठीक है। तो अब चलते हैं हम अपने स्कीमा को डिफाइन करने पे। तो अभी तक मैं थोड़ा सा ब्रीफ दे देता हूँ कि यहाँ पे हमने डेटा को रीड किया था और वो डेटा हमारा कुछ इस तरह का दिखता था, correct. Destination country, origin country and count, ये तीन कॉलम थे हमारे पास और इसी को हमने यहाँ पे लोड कर लिया था और इसका स्कीमा रीड करके ये कुछ हमें डेटा मिल रहा था, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, इन्फर स्कीमा सीख लिए, रीड मोड सीख लिए।
तो एक्चुअली में मुझे सिखाना था कि करप्ट रिकॉर्ड कैसे दिखते हैं, लेकिन उसके लिए पहले मुझे मैनुअल स्कीमा क्रिएट करना था। तो आज के इस वीडियो में इसीलिए हम लोग मैनुअल स्कीमा सीख रहे हैं, ठीक है। तो अब हम आ गए यहाँ पे, इसी डेटा फ्रेम को यूज कर लेते हैं, मतलब इसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं इसको पूरा, ठीक है। एंड हम यहाँ पे जाते हैं, इसमें क्या है कि हम हेडर को कर देते हैं फॉल्स, then infer schema को भी कर देते हैं फॉल्स, क्योंकि हमें स्कीमा खुद का बनाना है। और ये लाइन भी हटा सकते हैं क्योंकि हम इन्फर नहीं कर रहे हैं। एंड डॉट मोड तो ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं डाल देता हूँ कि डॉट स्कीमा, और हमने क्या नाम दिया था, माई स्कीमा, ठीक है। तो डॉट स्कीमा के अंदर माई स्कीमा वाले तरह, मतलब माई स्कीमा से रीड करो। तो यहाँ पे डेटा तो ऑलरेडी पड़ा हुआ है, वो डेटा हमारा जो टेबल में हमने अपलोड किया था वहाँ पे वो डेटा पड़ा हुआ है, वो डेटा नहीं डिलीट होता है। तो आपको टेंशन नहीं लेना है कि वापस डेटा को रीलोड नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फ्लाइट डीएफ। अब इसको हम करते हैं डॉट सो। अभी हमारा ये नहीं चलेगा क्योंकि हमने माई स्कीमा कभी डिफाइन ही नहीं किया था। देखना एरर देगा। अच्छा, ये ये तो हमारा एरर जो है, अगर ये इस टाइप की एरर आए तो देखना रिजॉल्व कैसे करना है। यहाँ पे मैंने नेक्स्ट लाइन में लिखा है, लेकिन वो नेक्स्ट लाइन को आगे, मतलब इसके आगे नेक्स्ट लाइन भी है, मतलब ये लाइन कंटिन्यू है, बट हम एक के नीचे एक करके लिख रहे हैं। इसके लिए हम बैकस्लैश दे रहे हैं कि उसको आगे की चीज़ों को इग्नोर करें। अब ये देखो मेरे को एरर थ्रो किया, my schema is not defined, correct. अब हम माई स्कीमा डिफाइन करेंगे, तो उसके लिए हमने क्या बताया था कि पहले इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो हमने क्या बताया था, फ्रॉम pyspark, मेरे को टाइप नहीं करना आता है इसलिए मैं देखे कर रहा हूँ, सिक्वल डॉट टाइप्स इंपोर्ट, हमने क्या बोला था, स्ट्रक्ट टाइप। तो मैं जैसे ही स्ट्रक्ट करता हूँ तो देखो यहाँ पे आ, मतलब जब टाइप प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे मुझे टाइप करने नहीं करना पड़ा, मतलब ये बता रहा है, लेकिन आप लोगों को ऐसा नहीं करना है क्योंकि आपको टाइप करने भी आना चाहिए। तो यहाँ पे मैं स्ट्रक्ट टाइप को भी एक्स ये कर लिए, इंपोर्ट कर लिए, तो ये सारी चीज़ें इंपोर्ट हो गई। इतना बताया था कि इंपोर्ट कर लेना है। इसको रन कर देते हैं इस सेल को। सेल को रन करने के लिए शिफ्ट प्लस एंटर, ताकि एक नया सेल भी हमें मिल जाए, ठीक है। अब उसका नाम हम देते हैं my underscore schema equal to, अब माई स्कीमा मेरा है, उसको डिफाइन करने के लिए क्या बताया था कि पहले हमें लिखने हैं स्ट्रक्ट टाइप, ठीक है, स्ट्रक्ट टाइप एंड इसके अंदर, अब इसके अंदर हमें क्या बनाना है, लिस्ट बनाना है। तो मैं इसको टैब प्रेस करके यहाँ पे लाता हूँ एंड then इसके अंदर लिस्ट बनाया और लिस्ट के अंदर हमें सारे स्ट्रक्ट फील्ड रखने थे, करेक्ट। अब देखो कितना आसान होते जा रहा है चीज़ों को, मैं जल्दी से इसको फिल कर लेता हूँ, एक बता देता हूँ बाकी फिल कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देता हूँ struct field and struct field के अंदर हमारे पास जो पहला कॉलम था उसको स्ट्रिंग के अंदर क्या था, कॉलम का नाम, कॉलम का नाम था डेस्टिनेशन कंट्री नेम, तो ये कॉपी करते हैं एंड then उधर पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है कि डेस्टिनेशन कंट्री में हमारा क्या है, आ, टाइप क्या होगा, तो डेस्टिनेशन कंट्री नेम है तो नेम है तो इसका टाइप होगा स्ट्रिंग टाइप, ठीक है। देखो यहाँ पे स्ट्रिंग टाइप का सजेशन नहीं आ रहा है, okay string type and then true, मतलब कि यहाँ पे नल वैल्यू हो सकते हैं। अब ये स्ट्रिंग टाइप नहीं आ रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पहली चीज़ कि ये एरर देगा क्योंकि स्ट्रिंग टाइप हम यूज़ तो कर रहे हैं लेकिन कभी इंपोर्ट ही नहीं किया है, तो यहाँ पे हमको उसको भी इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो कॉमा हम यहाँ पे दे देंगे स्ट्रिंग टाइप, ठीक है। इसी तरह से हमको इंटीजर भी इंपोर्ट करने हैं तो इंटीजर टाइप, ठीक है। तो मैं टैब प्रेस कर दे रहा हूँ, आपको टाइप करने हैं ताकि देखो I N T capital है, एस एन टी कैपिटल है, ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेगी, ठीक है, टाइम के साथ हो जाएगा, ठीक है। अब ये हो गया, इसके बाद कॉमा देंगे क्योंकि जीरो एथ इंडेक्स बताया था, अब फर्स्ट इंडेक्स सेकंड इंडेक्स तीन कॉलम है तो zero th index first index and second index आएगी, ठीक है। जल्दी से इसको हम फिल कर देते हैं, ठीक है। तो ये हमने पूरा स्कीमा स्ट्रक कर लिया है। अब इसको रन करते हैं, देखते हैं कुछ एरर आता है क्या। String type is not defined. अब ये क्यों हुआ, हमने तो ऊपर में डिफाइन कर दिया था लेकिन इस सेल को कभी रन ही नहीं किया, तो रन ही नहीं किया तो उसको इसने इंपोर्ट ही नहीं मारा है, ठीक है। इसको रन कर देते हैं। अब रन करते हैं इस सेल को, बिना एरर के चल गया। अब देखो एक गलती मत करना कि माई स्कीमा बाद में डिफाइन करना एक्चुअल कोड में और डेटा फ्रेम पहले यूज कर लेना, क्योंकि ये क्या होगा कि सेल बाय सेल रन यहाँ तो कर ले रहे हैं लेकिन जब हमारा प्रोडक्शन इन्वायरमेंट में होगा तो वो एरर क्या देगा कि my schema is use before its definition, मतलब माई स्कीमा तो यूज कर रहे हैं लेकिन इसके डिफाइन होने से पहले ही। तो हमें हमेशा अपना बेस्ट तरीके से कोड को भी लिखना है। तो मैं इसको यहाँ पेस्ट कर लेता हूँ क्योंकि अब माई स्कीमा मेरा डिफाइन हो चुका है तो उसके नीचे ही आना चाहिए। अब इसको रन करते हैं, ओके। तो यहाँ पे हमें ये एरर दे रहा है और बोल रहा है कि एरर फाइल रीडिंग this, ठीक है। तो हम चेक कर लेते हैं कि यहाँ पे हमारा फाइल पड़ा हुआ है कि नहीं। वैसे तो अभी जस्ट रीड किया था तो <coughs> तो अगर चेक करना है कि हमारा फाइल पड़ा हुआ है कि नहीं तो यहाँ पे हम चेक कर सकते हैं। परसेंटेज एफ एस डालेंगे एंड then हम एल एस कर सकते हैं इस लोकेशन पे, ठीक है। इस लोकेशन के अंदर फाइल है कि नहीं वो चेक कर लेते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं एरर जो मैं जानबूझ के दिखा रहा हूँ ताकि आपको भी अगर कभी एरर आए तो डिबग करने में आसानी हो, ठीक है। तो यहाँ पे तो ये दिखा रहा है कि हमारा flight data dot C S V का फाइल तो है यहाँ पे, लेकिन ये क्यों फट रहा है अब वो देखते हैं। तो C S V header false, okay, mode fail fast है अगर, क्योंकि ये फेल हो रहा होगा, परमिसिव करके देखते हैं, ठीक है। यहाँ इसको परमिसिव कर दिए, ओके। तो यहाँ पे ये चीज़ हमारा आ गया, हाँ देखो क्यों फेल हो रहा था। हमने क्या किया, यहाँ पे माई स्कीमा डिफाइन कर दिया इंटीजर, करेक्ट, बट यहाँ पे देखो ये काउंट में क्या आ रहा है, नल आ रहा है, क्योंकि ये हेडर वाली चीज़ जो मुझे एक्सप्लेन करनी थी उसकी वजह से ये फेल हो रही थी। कि यहाँ पे हमने क्या डिफाइन किया है कि हमारा स्ट्रक्ट फील्ड जो होना, ये इधर स्ट्रक्ट फील्ड जो है वो काउंट क्या होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नल आ रहा है, तो नल एक इंटीजर तो नहीं है, इसकी वजह से फेल फास्ट में हमेशा ही मेरे को एरर थ्रो करा था। तो जैसे ही मैंने इसको परमिसिव किया तो ये हमें डेटा देने लगा। अब यहीं पे देखते हैं कि ये जो हमारा फ्लाइट डीएफ है, अब इसमें देखो हमारा ये वाला जो स्कीमा आ रहा है वो जो अभी हमने डिफाइन किया था वहाँ से आ रहा है, और ये वाला जो स्कीमा आ रहा है वो आ रहा है हमारा जो हेडर में दिया हुआ था, और हेडर में जब हमने इसको डिफाइन कर दिया कि काउंट इंटीजर टाइप है तो वो इसको काउंट यहाँ पे तो इसको काउंट मिल रहा होगा, तो काउंट एक स्ट्रिंग है, तो उसको इसने क्या कर दिया, नल कर दिया परमिसिव मोड में, ठीक है। तो अब हम इसको फिक्स करते हैं पहले, ठीक है। तो अब हमारा हेडर ये जो है हेडर फॉल्स कर दिया, तो ये तो हमारे डेटा में है। अब ऐसा हो सकता है यूज केस कि सामने वाला जो बंदा आपको सीएसवी दे रहा है वो बोलेगा कि नहीं हम हेडर के साथ देंगे, तो अब हेडर हमें खुद ही हटाना होगा। तो हेडर को हटाने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि हमारे पास डॉट ऑप्शन है, डॉट ऑप्शन हमारे पास है स्किप रो, ठीक है, स्किप रोज। इसको अगर हम पहला रो को स्किप कर दें तो क्या होगा, हमारा पहला रो स्किप हो जाएगा, तो मतलब हेडर स्किप हो गया, बाकी उसके नीचे की सारी चीज़ें आ जाएगी। तो ये ट्राई करते हैं स्किप रोज को, okay, option O P T I O N, ठीक है, स्पेलिंग मिस्टेक था। ये देखो स्किप रोज ने हमारे पहले हेडर को हटा दिया। अब यहाँ से बाकी सारी रिकॉर्ड हमें दिख रही है। अभी देखो स्किप रोज इसी तरह से आप कितना भी वैल्यू डाल सकते हो। अगर मैं मान लो कि एक के जगह कितना डालूँ, तीन डाल दूँ, तो ये दोनों ऊपर के रिकॉर्ड भी उड़ जाएंगे, मतलब ये टू वाली काउंट नहीं आएगी, वन से स्टार्ट होगा सीधा। देखना अगर मैं इसको स्किप रो को थ्री कर देता हूँ तो यहाँ पे क्या होगा, देखो वन से स्टार्ट हुआ, one three two sixty eight and आगे के दो रिकॉर्ड आने लगे क्योंकि हमने पांच रिकॉर्ड देखने बोला था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो मेरे को मिलती है वो आप सोचते होगे कि कहाँ से इसको पता चलेगा, मतलब हमें कहाँ से पता चलेगा बेसिकली कि हमें स्किप रोज यूज करना है, इन्फर स्कीमा यूज करना है, मोड यूज करना है। तो उसके लिए मैंने कल बताया था कि एक लिंक है जो कि मैं आपको वीडियोज़ के नीचे दूंगा, ये वाला सी एस वी वाला, इसको ओपन करो, spark का एक डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है। यहाँ पे डेटा फ्रेम रीडर का ये सी एस वी का डॉक्यूमेंटेशन है। अब इसमें सेपरेटर होता है, इनकोडिंग होता है, कोट होता है, एस्केप अगर कुछ करना है, एस्केप कोट करना है, तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी पड़ेगी। जो जो मेन इंपॉर्टेंट वाली चीज़ है वो तो मैं यहाँ पे डिस्कस कर ही ले रहा हूँ, ठीक है। तो जहाँ से हमने कहानी को स्टार्ट किया था कि हमारे चार क्वेश्चन थे और आज के इस वीडियो में हमने चारों क्वेश्चंस को आंसर कर लिया है। मेरा वीडियोस थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो वीडियो को अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।